शिव उपासना का उत्तम मास है पुरुषोत्तम मास। अधिमास होने के कारण इस साल चतुर्मास चार महीने के बजाय पाँच महीने का हो गया है। इस पंचमास को ईश्वरीय ज्ञान, ध्यान, योग आदि के साधना के लिए अति शुभ और फल प्रदायक माना गया है। हर तीन वर्ष में चतुर्मास को पंचमास बनाने वाले अधिमास का महत्व इसकी आध्यात्मिक महत्ता में ही निहित है। शास्त्र की दृष्टि से देखा जाए तो चतुर्मास चतुर्मास सृष्टि चक्र के चार युग, सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर और कलयुग का प्रतीक है। कल्प के इन चार युगों के अंत में एक छोटा सा युग भी जुड़ जाता है, जिसको कल्याणकारी पुरुषोत्तम संगम युग कहा जाता है, जो आत्माओं को उनके परमपिता परमात्मा शिव से संगम कराने का भी श्रेष्ठ युग है। अगर आध्यात्मिक दृष्टि से देखें तो इस छोटे से लेकिन सर्वाधिक पुण्य प्रदायक पांचवें मास में ही मनुष्य परमात्मा के आध्यात्मिक ज्ञान, योग, ध्यान, सेवा, संयम नियमों का अभ्यास और साधना करके ही सामान्य पुरुष से पुरुषोत्तम बन जाने की अनुकूल उपाय, परिवेश और प्रेरणा प्राप्त करता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार आषाढ़ शुल्क आषाढ़ शुक्ल एकादशी से लेकर कार्तिक शुक्ल एकादशी तक के चार मास को चतुर्मास के रूप में मनाया जाता है। इसमें खासकर भगवान शिव, चतुर्भुज विष्णु, श्री गणेश, माँ लक्ष्मी तथा अन्य देवी देवताओं की पूजा, आह्वान, उपवास, जप आदि किया जाता है। पुराणों में कहा गया है कि इन चार महीनों में भगवान विष्णु क्षीर सागर में विश्राम करते हैं और सृष्टि के पालन और संचालन का कार्यभार स्वयं भगवान शिव के ऊपर होता है। इस पूरे समय में मुख्यतः परमात्मा शिव की ही उपासना की जाती है। इस पुरुषोत्तम बेला में सृष्टि रूपी कल्प वृक्ष के रचयिता दिव्य ज्योति स्वरूप निराकार शिव परमात्मा का अवतरण होता है, जिनके दिव्य दर्शन वो पावन स्मृति से हर मानव में सोए हुए देवत्व का उत्थान होता है और मनुष्य की अंतरात्मा में मौजूद विकर्म, विकार एवं आसुरी स्वभाव का विनाश होता है। शिव से प्राप्त सतज्ञान को अपना कर ही हम अपने जीवन और संसार में संपूर्ण सुख, शांति, समृद्धि, दैवी संपदा आदि की पुनः स्थापना कर सकते हैं।
तो इस पुरुषोत्तम मास में सर्वेश्वर शिव के लिए किए गए योग, तपस्या, दान, पुण्य, सुकर्म मनुष्य को विष्णुलोक या देवलोक में पुरुषोत्तम पद दिला सकते हैं। मान्यता है कि इस अधिमास में अगर भक्त साधारण पुरुष से उत्तम पुरुष बनने के लिए आध्यात्मिक ज्ञान को प्राप्त कर ले तो ये ईश्वर के साथ योग युक्त रहकर शुद्ध और सात्विक आहार, विहार, आचार, विचार एवं कर्म व्यवहार कर पाते हैं। इनमें दैवीय गुण विकसित होने लगते हैं। तो बोलिए हर हर महादेव, जय शिव शंभो। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेन्द्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवं भवानी सहितं नमामि।